हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है coin on a rotating disc. Okay, या फिर इसको कुछ बुक्स में तुम लोग देखोगे या कुछ रेफरेंसेस में देखोगे coin on a gramophone. Gramophone, gramophone अगर तुमको याद होगा तो पुराने ज़माने में ऐसे डिस्क रोटेट होती थी जिसके ऊपर गाने बजते थे, है ना, उसको हम लोग ग्रामोफोन कहते थे, ग्रामोफोन, है ना। वो डिस्क रोटेट होती थी, ऐसी बड़ी डिस्क होती थी जो रोटेट होती थी और उसके ऊपर ऐसा एक पॉइंटेड नीडल होती थी और जिससे गाना बजता था, उसको हम लोग ग्रामोफोन कहते थे, उस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, उस इंस्ट्रूमेंट को, है ना। तो आज का हमारा टॉपिक है coin on a rotating disc. ये एक डिस्क है जो रोटेट हो रही है with angular velocity omega, okay, और इस पे एक कॉइन रखा हुआ है at a distance small R, ठीक है। अब स्वाभाविक सा बात है, जब ये डिस्क रोटेट होना चालू होगा कॉइन भी इसके साथ में रोटेट होगा, ओके। आसान था ये चीज, समझा सबको कि जैसे जैसे ये डिस्क रोटेट हो रहा था वैसे वैसे कॉइन भी रोटेट हो रहा था, ओके। डिस्क की स्पीड बढ़ते गई, रोटेशन की स्पीड बढ़ते गई, तो कॉइन के रोटेशन की स्पीड भी बढ़ते गई। एक स्पीड ऐसी आई इस डिस्क के रोटेशन की, एक स्पीड ऐसी आई कि ये कॉइन स्लिप होना चालू हुआ। क्या होना चालू हुआ? स्लिप, बाहर, उस पे बाहर वो सरकता चला गया, all thanks to centrifugal force, है ना। ये किसके बदौलत हो रहा है? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक ऐसा फोर्स है, मैंने तुमको समझाया, जो बाहर की तरफ लगता है, ठीक है, समझ में। अब वो स्पीड के बाद में ही वो स्लिप हुआ, वो स्पीड के पहले वो स्लिप नहीं हुआ, ऐसा क्यों? वो स्पीड के पहले तक स्लिप क्यों नहीं हुआ, वो स्लिप, वो स्पीड के बाद में ही स्लिप होना क्यों चालू हुआ? इसके पीछे रीजन है फ्रिक्शन। सपोज ये अपना वो कॉइन है, ये कॉइन, ठीक है, इस पे फोर्स सेंट्रीफ्यूगल बाहर की तरफ लग रहे हैं, इसको मैं बोलूंगा एफ सी एफ, ओके, यानी इसके मोशन की टेंडेंसी, किसकी मोशन की टेंडेंसी, एक कहां मोशन कर सकता है? बाहर की तरफ। स्वाभाविक सा बात है, अगर डिस्क ऐसा रोटेट करेगा तो वो कॉइन बाहर की तरफ ही फेंके जाएगा। तो इस पे जो फ्रिक्शन है वो लगेगा अंदर की तरफ, फ्रिक्शन फोर्स कहां लगेगा? अंदर की तरफ, ठीक है। अब एक स्पीड पे जब वो स्लिप होना चालू हुआ, ओके, जब वो स्लिप होना चालू हुआ तब हम लोग ये लिख सकते हैं कि जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के इक्वल होना चाहिए, है ना। फ्रिक्शनल फोर्स कितना होता है, म्यू एस इंटू एन, पढ़ा है हम लोगों ने, म्यू एस इंटू एन ही होता है फ्रिक्शनल फोर्स। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कितना होता है, M R omega square, value है उसका, फॉर्मूला है, ये दोनों फॉर्मूले तुमको पढ़ा है मैंने ऑलरेडी एक लेक्चर में अपन ने लिए हुए हैं। तो म्यू एस इंटू एन यानी क्या होता है, नॉर्मल रिएक्शन, ये एन होता है और ये वजन एम जी होता है, यानी एन किसके इक्वल होना चाहिए, एम जी के इक्वल, तो एन के जगह लिखेंगे M G M R omega square. M M cut हो गया, तो क्या बचा यहाँ पे, मैं यहाँ लिखता हूँ, देखो यहाँ ध्यान से, सॉरी वहां पे थोड़ा सा आ गया, हाँ, तो mu S into G is equal to R omega square, तो therefore omega square is equal to omega square is equal to mu S G upon R, तो omega is equal to under root of mu S G upon R. This is most important formula, note down करके रख लो, ठीक है। सभी लोग इंपॉर्टेंट है ये, ये सीईटी पॉइंट ऑफ व्यू है, ये टेक्स्ट बुक में नहीं है लेकिन इसके न्यूमेरिकल्स टेक्स्ट बुक में है। ओके, वो कैसे है हम लोग पढ़ेंगे आगे, क्लियर। तो ध्यान में है सबको, कोई डाउट है किसी को? हाँ, ओके। तो ये कॉन्सेप्ट है, एक कॉइन जब कोई रोटेटिंग डिस्क पे रखा होता है तो वो कॉइन कौन से स्पीड है या फिर वो डिस्क की कौन सी एंगुलर वेलोसिटी, वो डिस्क की कौन सी एंगुलर वेलोसिटी पे वो स्लिप होना चालू करेगा। ओके, ये क्या है, ओमेगा यानी क्या है, ये डिस्क की एंगुलर वेलोसिटी जिस पे कॉइन स्लिप होना स्टार्ट करेगा। ओके, समझ में आया? ये डिस्क की एंगुलर वेलोसिटी है, कॉइन की नहीं, डिस्क की एंगुलर वेलोसिटी जिसपे कॉइन स्लिप होना स्टार्ट करेगा, कॉइन। ओके, म्यू एस क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, ये प्रॉब्लम में दिया रहेगा। जी तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है जिसका वैल्यू हमको मालूम है 9.8, और आर वो डिस्टेंस है जहां पे वो, जहां पे वो स्लिप होगा। ओके, उसका distance from axis of rotation, ठीक है। अब इसका एक कंसेप्ट समझाता हूँ, है ना। ये सारी चीज़ें सभी ने लिख लिया, इसको पॉज करो लेक्चर को और सारा चीज़ लिख लो, है ना। तो सॉरी, अब एक नया कंसेप्ट पढ़ाता हूँ तुमको।
बोर्ड का <laughs> खास बात जोरदार है यहाँ पे, वाक्कन से डिलीट हो जाता है। <laughs> ओके, तो नया चीज़ अभी हम लोगों ने ओमेगा का फॉर्मूला लिखा जो आ, देखा हम लोगों ने, जो मैं वापस लिखता हूँ mu S G by R, ठीक है। अब इमेजिन करो ओमेगा बढ़ गया, if omega increases, ठीक है, if omega increases, है ना, म्यू एस और जी ये तो कांस्टेंट है, है ना, म्यू एस तो चेंज हो नहीं सकता, वो तो फिक्स होता है ना, कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन ये फिक्स होता है। G acceleration due to gravity ये भी चेंज नहीं होगा, यानी यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं, यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं omega is inversely proportional to root R, है ना, omega is inversely proportional to root R. तो अगर ओमेगा बढ़ता है तो आर तो कम होगा, है ना, अगर ओमेगा बढ़ता है तो आर कम होगा। Then ये पॉइंट लिख के रख लो, आर डिक्रीजेस। ओके, एक बात ध्यान में रखना, ये जो पूरा टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं ये M S T C E T के हिसाब से पढ़ रहे हैं, ये एक्स्ट्रा टॉपिक है। ओके, तो इसको तुमको एक पेज पे लिख लेना पड़ेगा और अपने बुक में लगा के रख देना पड़ेगा। ओके, हाँ, तो आर डिक्रीजेस। ओके, तो सपोज फॉर एग्जाम्पल हम लोग यहाँ से क्या लिख सकते हैं, यहाँ से हम लोग क्या लिख सकते हैं, इससे omega square is directly proportional, inversely proportional to R. Taking square, इस इक्वेशन का अगर स्क्वायर लिया तो मतलब हम लोग लिख सकते हैं omega square, sorry R omega square is constant. समझना ये चीज, इससे हम लोग ये लिख सकते हैं R omega square is constant. R omega square constant का मतलब तुमको मैथमेटिक्स में सिखाया गया है नाइन टेन स्टैंडर्ड में प्रोपोर्शनलिटी के टाइम पे, R one omega one square is equal to R two omega two square. Okay, जैसे कि इसका एग्जाम्पल ले लेता हूँ, फॉर एग्जाम्पल, हाँ इसका एक एग्जाम्पल ले लेंगे, यानी तुमको पूरा क्लियर ही हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, ओके, जब इस ROTATING DISC की एंगुलर वेलोसिटी 90 आरपीएम थी, जब इस रोटेटिंग, तुमको समझना पड़ेगा, मैं लिख नहीं रहा हूँ एग्जाम्पल क्योंकि वो बहुत बड़ा हो जाता है। जब इस ROTATING DISC की एंगुलर वेलोसिटी 90 आरपीएम थी, यानी ये जो ROTATING DISC है 90 आरपीएम से रोटेट होता था, तब ये कॉइन जो है 10 सेंटीमीटर के दूरी पे, कहाँ से, एक्सिस ऑफ रोटेशन से, सॉरी 10 सेंटीमीटर के दूरी पे स्लिप हो जाता था।
ठीक है, समझा सबको? 90 आरपीएम पे वो कॉइन कहाँ से स्लिप होना चालू होता था? 10 सेंटीमीटर के दूरी पे। अब सपोज ये 90 आरपीएम का 120 आरपीएम हो गया तो ये कॉइन कितने डिस्टेंस पे स्लिप होगा ये बताना है। स्वाभाविक सा बात है, ओमेगा बढ़ गया तो आर कम होना चाहिए, यानी अब ये 10 सेंटीमीटर से इसका वैल्यू कम होगा, तो वो कितना होगा ये अपने को देखना है। क्वेश्चन समझा? मैं वापस एक बार रिपीट करता हूँ, यानी तुमको क्लियर हो जाएगा कॉन्सेप्ट। 90 आरपीएम से जब ये डिस्क रोटेट होती थी तो ये कॉइन 10 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे स्लिप हो जाता था। जब इसकी रोटेशन की स्पीड बढ़ गई, 120 आरपीएम हो गई, तो ये कॉइन थोड़े पहले डिस्टेंस पे स्लिप होगा, वो पहला डिस्टेंस कितना है ये बताना है। ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन में आरपीएम को हर्ट्ज में कन्वर्ट नहीं करे तो भी चलता है। तो फिर कैसे रखेंगे हम लोग इस पे? तो इसको लिखेंगे हम लोग ओमेगा वन के जगह 90 आरपीएम लिख देंगे, आर वन के जगह 10 सेंटीमीटर लिखेंगे। तो 10 into ninety square, 10 into ninety square is equal to R two निकालना है अपने को इंटू वन ट्वेंटी स्क्वायर। हाँ, एक बात ध्यान में रखना, तुमने आर वन जो है ये सेंटीमीटर में लिया तो तुम्हारा are to भी सेंटीमीटर में ही आएगा। ओके, कन्वर्ट करने का जरूरत नहीं है, ये शॉर्टकट बता रहा हूँ, हाँ, ये सीईटी के लिए शॉर्टकट्स। तो अब यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग फिर, ten into ninety square upon one twenty into one twenty is equal to R two. एक जीरो, ये जीरो कट हो गया, थ्री थ्री ज़ा थ्री फोर ज़ा थ्री थ्री ज़ा थ्री फोर ज़ा three three nine into ten ninety by sixteen, है ना। तो यहाँ से कितना हो गया ये, सिक्सटीन फाइव ज़ा एटी, सिक्सटीन फाइव ज़ा एटी होता है वन हंड्रेड, सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स फोर जीरो, सिक्सटीन टू ज़ा thirty two eight zero, sixteen five ज़ा एटी। तो दिस इज योर आंसर, है ना। तो कितने डिस्टेंस पे अब वो स्लिप होना चालू होगा, 5.625 सेंटीमीटर, क्योंकि तुमने स्पीड 90 आरपीएम से 120 आरपीएम कर दी। एक सिंपल सा एग्जांपल लिया मैंने, है ना। तो ये थे हमारे आज का topic coin on a rotating disc. तो ये टॉपिक बहुत अच्छे से पढ़ना है, समझना है, ओके। और कुछ डाउट आए तो पूछना है, ओके, दैट्स इट।